अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। तो आज फ्रेंड्स मैं आपसे without using yeast pizza pan pizza बनाऊंगी, जिसकी मैं रेसिपी आपसे शेयर करने लगी हूँ। तो इसके लिए सबसे पहले मैंने ये जो कप है, कप आपके सामने है, इसको मैंने तीन कप आपके सामने ये देखें मैं ले रही हूँ। और फिर इसके अंदर मैं एक कप दही जो है वो बीट करके अच्छे तरीके से डाल दूँगी। ये तीन कप मैदा जो है इसका इसका जो है तीन मीडियम पिज़्ज़े बन जाते हैं बड़े आराम से। ठीक है, ये देखो मैं जो दही ले रही हूँ इसको मैं अच्छे से बीट कर रही हूँ, फिर इसको मैं उसी कप में डाल रही हूँ ताकि आपको पता हो कि मैंने इसमें कितना दही डाला है। ठीक है, इसको मैं अच्छे से बीट कर लिया, फिर इसके अंदर ये दही ऐड कर लूँगी। दही डालने के बाद इसके अंदर वन टेबल स्पून नमक और वन टेबल स्पून चीनी और one and half tablespoon baking powder मैंने इसके अंदर ऐड किया है। मैंने इसके अंदर कोई ईस्ट ऐड नहीं की। और थ्री टेबल स्पून ऑयल मैं इसके अंदर ऐड कर दूँगी। फिर इसको मैं अच्छे से मिक्स कर दूँगी और फिर इसको गूंद लूँगी। अच्छा, इसको मैंने कोई गर्म पानी के साथ नहीं गूंदा, मैंने इसको ऐसे ही जो पानी नॉर्मल पानी है उसके साथ इसको मैंने गूंदा था। देखिए मैं अच्छे से पहले मिक्स कर रही हूँ, फिर इसको ये देखूँगी जितनी मुझे पानी की ज़रूरत पड़ेगी फिर उसका उतना पानी डाल के इसको मैं गूंद लूँगी। पहले इसको मैं ऐसे ही इसको अच्छे से मिक्स हाथ से के साथ करूँगी, फिर इसके अंदर जितना पानी डालना होगा फिर पानी डाल लेंगे। गर्म पानी से मैंने इसको नहीं गूंदा, वो जो ईस्ट वाला जो होता है जिसमें मैं ईस्ट ऐड करती हूँ वो मैं गर्म पानी से गूंदती हूँ, जो कि मैं ऑलरेडी ये शेयर कर चुकी हूँ। ये मैं फ़र्स्ट टाइम इसके साथ बना रही थी ये बेकिंग पाउडर और दही के साथ। ये देखिए अभी मैंने इसके अंदर पानी ऐड नहीं किया है, इसको मैं ऐसे ही गूंद रही हूँ, अच्छे से मिक्स हो जाएगा और साथ ही थोड़ा सा गूंदा भी जाएगा। ठीक है, मैंने देखा पानी अब उसी के अंदर नॉर्मल पानी, ये गर्म पानी नहीं है, नॉर्मल पानी, ना तो ये ठंडा था ना ये गर्म था। इस उसी कप में मैंने डाले ताकि ये जो दही साथ चिपका हुआ था वो भी इसके अंदर ऐड हो जाएगा। ठीक है, पानी ज़्यादा यूज़ नहीं हुआ क्योंकि हम दही इसके अंदर बहुत ज़्यादा डाल चुके हुए हैं। और इसके साथ जो दही डालने से ना ये जो उसकी डो बनी थी ना, जो इसका जो पिज़्ज़ा बना था बहुत सॉफ्ट बना था। वैसे भी पिज़्ज़ा अच्छा बनता है, लेकिन जिस ये उन लोगों के लिए जिसको ईस्ट पसंद नहीं है, ईस्ट की स्मेल, मुझे ईस्ट की स्मेल अच्छी नहीं लगती, तो वैसे लोग भाई मेरे बच्चे खा लेते हैं, तो मैंने इसके साथ ट्राई किया कि कैसा बनता है। अच्छा, इसको दो ये मैंने गूंद लिया है, ये हाथ से चिपक रहा था, मैंने इसको दस मिनट के रखने के बाद ना फिर मैंने हाथ पे ये थोड़ा सा ये हाथ पे भी ग्रीस करके ना ऑयल से हाथ को, और थोड़ा सा ऊपर मैंने ऑयल लगा के फिर मैंने गूंद लिया दस मिनट के बाद। फिर इसको मैंने फिर इसको फिर एक घंटे के लिए रेस्ट दे दिया था। लेकिन ये डो जो है ना इतनी राइज नहीं हुई थी, लेकिन ये जो डो है पक के ज़्यादा पक के राइज होती है। ईस्ट जो है ना वो पहले ही राइज हो जाती है।
राइस हुई थी लेकिन ज़्यादा नहीं हुई थी। लेकिन पिज़्ज़ा पक के जो बना था बहुत मज़े का बना था क्योंकि इसके अंदर ईस्ट की कोई स्मेल नहीं थी, क्योंकि मुझे अच्छी नहीं लगती। और जिन लोगों को ईस्ट अच्छा नहीं लगता, अच्छी नहीं लगती और वो इस तरीके से पिज़्ज़ा बना सकते हैं। और ये मैंने पैन में बनाया था, आगे पीछे मैं ओवन में बनाती हूँ, ठीक है। अब मैं ये चिकन की तैयारी करने लगी हूँ, ये बोनलेस चिकन लिया मैंने। थोड़ा सा मैंने ऑयल डाला है। ऑयल डालने के बाद इसके अंदर नमक, थोड़ी सी लाल मिर्च, सुरख मिर्च और और जो और इसके अंदर टिक्का मसाला ऐड करूँगी, one and half table spoon वो ऐड करूँगी। इसलिए नमक मिर्च कम ऐड करनी है, ज़्यादा ऐड नहीं करनी। ये सारे मसाले मैंने ये मैंने जब थोड़ा सा वाइट हो गया ना चिकन, उसके बाद मैंने सारे स्पाइसेस इसके अंदर ऐड कर लिए हैं। सिर्फ नमक, मिर्च और ये टिक्का मसाला और हाफ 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 टी स्पून लहसुन अदरक पाउडर का डाला मैंने और साथ में मैंने ये मैंने इसके अंदर ज़र्दा कलर ऐड कर दिया। इसके अंदर जो इसकी लुक है बहुत अच्छी आती है लुक इस। अच्छा मैंने इसको टिक्का पिज़्ज़ा बनाया था, इसका फ्लेवर मैंने टिक्के वाला दिया था। इसके अंदर भी बाद मैं इसको स्मोक दूंगी कोयले के साथ। जब ये खुद ड्राई हो जाएगा, पक जाएगा इसको, फिर मैंने इसका कोयले का स्मोक दिया था। इसका इतना अच्छा फ्लेवर आता है, सही लगता है कि हम ये बारबेक्यू जो है ना ये पिज़्ज़ा खा रहे हैं, ठीक है। ये हमारी जो है ना चिकन रेडी है, ये मैंने वेजिटेबल जो है वो रेडी कर ली है, ये पिज़्ज़ा सॉस बना लिया है मैंने। और ये जो ओरिगेनो वो मैंने वो भी रखी है, लेकिन मैं वो जो है ना वो हर दफ़ा डालना भूल जाती हूँ पिज़्ज़े में। ये मेरा हाल है। कौन कौन जो है ना ये इसको इस तरह का है कि वो चीज़ें जो है ना बनाते बनाते भूल जाता है। अगर आप में से किसी की ऐसी आदत तो मुझे ज़रूर मेरे साथ शेयर कीजिएगा। अच्छा ये हमारी डो जो है ना ये रेडी हो गई है। इसको मैं ये देखिए गूंद रही हूँ एक दफ़ा, फिर मैंने गूंदा, फिर इसको मैं बड़ा सा पेड़ा कर लूँगी। पेड़ा करने के बाद अच्छा पिज़्ज़ा सॉस की ना मैं रेसिपी शेयर कर चुकी हूँ ऑलरेडी। बस मैंने ये जो शेयर करना था ना वो ये करना था कि ये मैंने ईस्ट के बगैर बनाई है पिज़्ज़ा और पैन में बनाया था। अच्छा ये देखिए मैंने इसको एक जैसा एक जैसे इसके तीन पेड़े कर लूँगी और इसके बहुत ज़बरदस्त जो है ना मीडियम साइज़ के तीन पिज़्ज़े बन जाते हैं। अब मैंने ये दो जो है ना ये पैन लिए हैं, एक तो बिल्कुल फ़्लैट है आपके सामने, दूसरा ये जो पैन है दूसरा लिया हुआ है मैं, वो फ़्लैट नहीं है। <clears throat> लेकिन ये जो फ़्लैट पैन है इस पर ज़्यादा अच्छा पिज़्ज़ा बनता है। तो वो मैंने दो इसलिए रखे थे ताकि मेरा जल्दी काम हो जाए। इसको वो थोड़ा सा मैंने ऑयल से ग्रीस कर लिया था दोनों पे थोड़ा सा, और फिर इसके अंदर मैंने पिज़्ज़ा बनाया था, बहुत ज़बरदस्त बने थे। और ये फ़्लैट के ऊपर जो फ़्लैट पैन है ना इसके ऊपर ज़्यादा अच्छा पिज़्ज़ा बनता है। अच्छा इसको जो हमने बेलना ना, पेड़े को इस तरह बेलना जैसे हमारी आम रोटी होती है ना उससे थोड़ा सा डबल, उस डबल साइज़ का हम उसको पेड़ा इसको बेल लेंगे और फिर ये बाद में फूल जाएगा, राइज़ हो जाएगी इसकी डो बनाते बनाते। वैसे इसकी जो डो है ना वो राइज़ नहीं हुई थी, लेकिन ये बनाते बनाते जो है ना ये राइज़ हो गई थी। बहुत ज़बरदस्त इसका जो है ना ये सॉफ्ट भी थी और बहुत टेस्टी भी थी। अच्छा मैंने एक तरफ डाल दी है और वो हल्की इसको फ्लेम है बिल्कुल स्लो रखी हुई है मैंने, हल्की सी रखी हुई है, ठीक है। और थोड़ा सा इसको ब्राउन करना है। इसके मैंने ये देखिए साइड चेंज कर ली है। साइड चेंज करने के बाद मुझे ज़्यादा ब्राउन नहीं लगा था, फिर मैंने उसको दोबारा जो है ना उसको उसी तरह कर लिया था। पहले मैंने पहले इसके अंदर मैंने पहले फोक के साथ इसके अंदर फोक के साथ सुराख कर लिए थे। और जैसे मैं दूसरा पिज़्ज़ा बनाया करती हूँ उसमें तो हम ऐसे ही ऐसे ही डो के ऊपर, कच्चा डो के ऊपर हम मैं सुराख कर लेती हूँ ना ये इस, इस तरह। देखिए मैंने पहले ऐसे सुराख कर लिए, लेकिन मुझे लग रहा था ये सही ब्राउन नहीं हुई, फिर मैंने उसको साइड चेंज कर ली। थोड़ा सा ब्राउन करने के बाद फिर मैंने उसको साइड चेंज करके ना दोबारा फिर मैंने पिज़्ज़ा सॉस लगाई थी। ये देखिए कितना अच्छा इसको जो है ना कितनी चीज़ की लुक आ रही है। ये थोड़ा सा ब्राउन भी था और कच्चा कच्चा भी नहीं लग रहा था। अब मैंने इसके अंदर ऐसी टॉपिंग की जैसे मैं पहले जो पिज़्ज़े की टॉपिंग करती हूँ जो मैं शेयर कर चुकी हुई हूँ, तो ऐसे भी अपने टेस्ट पे डिपेंड करता है, जैसे आप करना चाहे कर सकते हैं। ये मैंने उस चिकन लगा दी है, वेजिटेबल्स लगाई हैं और मैंने ऑलिव्स और ये मैंने ये जो है ना ये मोज़रेला चीज़ लगा दी है। अच्छा ये दूस इसको मैंने पकने के रख दिया। उस उतनी देर तक दूसरा पिज़्ज़ा भी रेडी हो गया था, वो सही ब्राउन हो गया था, उसके अंदर भी मैंने ऐसे तैयार कर लिया था और फिर मैंने वो दोनों पकने के लिए तैयार पकने के लिए रख दिए थे। फिर मैंने जो तीसरा पिज़्ज़ा वो मैंने फ्लैट फ्लैट में बनाया था, ये ज़्यादा अच्छा बन रहा था। इसको मैं अभी नीचे से दिखाती हूँ कि कैसा बना है। नीचे से बहुत, ये देखिए आपको आपको पकड़ने से पता चल रहा है कि ये कितनी सॉफ्ट है। ये देखिए नीचे से ब्राउन है, जला नहीं है बिल्कुल भी और बिल्कुल सॉफ्ट। और मैं बोला क्या करती हूँ, जब इसकी टॉपिंग कर रही होती हूँ ना, नीचे से चूल्हा बंद करके फिर दोबारा ऑन कर लेती हूँ ताकि जले ना। तो ये देखिए मेरे तीन पिज़्ज़े रेडी हैं। उम्मीद है आपको मेरे ये पिज़्ज़ा पसंद आए होंगे, मेरी वीडियो भी पसंद आई होगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।